Bigg Boss OTT season दो का फिनाले बस कुछ ही दिन दूर है। 10 अगस्त के एपिसोड में शो में कई मेहमान आएँगे और चार चाँद लगाएँगे। दूसरी तरफ़ कोई एक घर से बेघर भी हो जाएगा। जिया शंकर का आज घर में आखिरी दिन है। Bigg Boss OTT season दो शानदार टीआरपी के साथ छाया हुआ है। अब सभी फैंस आज के एपिसोड को लेकर काफ़ी एक्साइटेड हैं क्योंकि उन्हें पता है कि यह ज़्यादा दिलचस्प और मनोरंजक होने वाले हैं। सभी फैंस आज के एपिसोड का इंतज़ार कर रहे हैं। अगर शो के कंटेस्टेंट्स की बात करें तो सभी बेहद दमदार नज़र आ रहे हैं। वे बीबीओटीटी दो ट्रॉफी जीतने के लिए अपना बेस्ट दे रहे हैं। आज घर में काफ़ी कुछ होने वाला है। कई सारे मेहमान आएँगे और सबकी पोल खोलेंगे। साथ ही इनमें से कोई एक घर से बेघर हो जाएगा। आज के एपिसोड की शुरुआत बीबी हाउस के कंटेस्टेंट्स की सुबह से होती है। वे लंबी नींद के बाद डांस करते हुए जागते हैं। वे सभी घर में अपनी जर्नी को याद करते हुए अपने डांस मूव्स दिखाते हैं। इनमें से एक को आज घर से बाहर जाना है। इस हफ़्ते नॉमिनेटेड है मनीषा, जिया शंकर और एलविश यादव। वैसे जिया के बाहर होने की बात भी सामने आ चुकी है। बेघर हुई जिया शंकर, जिया ने अपना बैग पैक कर लिया है जबकि मनीषा को यकीन है कि न तो वह और न ही एलविश बीबी हाउस से बाहर निकलेंगे। अभिषेक मल्हान बगीचे में एक बीन बैग पर लेटे हुए हैं और आकाश की ओर देख रहे हैं। तभी बेबिका वहाँ से गुजरती है और वो रोने लगते हैं। नाश्ते के बाद सभी घरवाले लिविंग एरिया में बैठने के लिए तैयार हो जाते हैं, जिसके बाद bigg boss घोषणा करते हैं कि आज के टॉप पाँच का खुलासा किया जाएगा। फिर वो कहते हैं कि जिया को सबसे कम वोट मिले हैं और उन्हें बीबी हाउस से बाहर जाना होगा। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आए तो कृपया वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।